इको काडियोग्राम एक सामान्य निदान है जिस मिध्वनी तरंगों की उप्योग से रदय का आकार और कद ना पजा सकता है ताकि आपके डॉक्टर ये जान सके कि आपके रदय कितनी अच्छी तरह रख्ट को पंप करता है और आपके रदय के वालवों और जेंबरों में कोई असमान्य ता नहीं है ये देख सके ट्रांस्तोरासिक इको काडियोग्राम में आपका सॉनोग्राफर आपकी छाती पर ठंडी जैल लगाएगा यानि के एक लगबग ठोस चिपचपा घोल आपका सौनोग्राफर आपके रदय तक दरदरही ध्वनी तरंगों को भेजने के लिए एक ट्रांस्ड्यूसर को यानि की मरेज की छाती पर रखने के लिए एक विशच प्रकार के प्राप को मजबूत से जैल में से सीने पर रदय के हिस्से में घुमाएगा ये तरंगे शरीर के अंदर जाते ही रदय के साथ टकरा के तुरंथी प्रतित्वनियों के रुप में ट्रांस्ड्यूसर पर वापस आ जाती है और यानि की इको होती है ये तिवनी तरंगे रदय की मास पेश्यों, कक्षों और वालवों की वीडियो स्क्रीन पर देख सके ऐसी लाई छवियों में बदल चाती है डॉपलर इकोकाडियोग्राम रक्त कोशिकाओं के द्वारा बनने वाली प्रतित्वनियों को नोट करता है रद के प्रवा की गती और उसके दिशा ये संकेत देते हैं कि आपके रदय के अंदर कितनी अच्छी तरह बहुर रहा है स्ट्रेस इकोकाडियोक्राम में आपके रदे की व्यायाम के पहले की चवी और व्यायाम के बाद की चवी का परिक्षन के लिए एक विशिश दवाय जो कि आपके रदे को श्रमित करती है और उसे देने के बाद चवी लेते हैं और उनकी तुलना करके उनका मुल्यांकन करता क्रिया कलाप से पहले और बात के आपके इको परिणामों की तुलना करने से आपके डॉक्टर आपके हुर्दों की कुछ समस्याओ जैसे कौरोनरी आर्ट्री डिजिस यानि की रदय की मुख्य धमनियों से संबंधी द्रोग जिसके बारे में कुछ जानकारी प्राप्त कर सकत है जो केवल रदय पर श्रम पढ़ने से ही हो सकती है ट्रांसेस ओफेजियल इको काडियोग्राम में जब आप बेओ शुकर सो रहे हो तब ट्रांस्दूसर को हलके से आपके कले में से पारित किया जाता है और उसमें से ध्वनी तरंगों को प्रेशित किया जाता है यह परि